कि मुझे दोस्तों तो आप देख रहे हैं यहां पे मैंने के डेन लाइव डेक्स्टॉप वीडियो एडिटर अपने PC में ओपन कर रखा है और साथ ही मैंने कुछ इमेजेज और वीडियो इसमें एड़ कर रखे हैं हम बाद में बताने वाले हैं कि कैसे हमें अपने प्रोजेक्ट के लिए सारे वीडियो और इमेजेज या फिर एफेक्ट्स या फिर ग्रीन स्क्रीन वगेरा एड़ करना कैसे हैं पहले मैं आपको बता दूं कि एक एक वीडियो एडिटिंग के लिए लगेंगे वह हम यहां पर एड कर सकते हैं और साथ में उनको क्लिक करते हैं यहां पर एक इस विंडो में हम उनकी इमेजस्छे या वीडियो क्लिपस को देख सकते हैं, तो आप देख रहे हैं कि यह इमेज एड करने पर यह एक five seconds का clip बना चुका है वो यहाँ भी आपको दिखेगा साथ में यह video आप इसे play गर करके यहाँ देख सकते हैं साथ ही एक और clip मैंने add कर रखा इसे भी play करके यहाँ पे देख सकते हैं तो यह विंडो आपको कोई भी clip play करने के लिए यहाँ पे वो clip देखता है, तो कोई भी clip जो आपके पास है, आप उसे individually play करके देखना चाहते हैं कि वो clip किस बारे में है, तो आप यहाँ पे play कर सकते हैं, साथ ही जब आप इस window को यहाँ पे timeline में लेके आते हैं, इसे हम timeline कहेंगे, यहाँ पे a indicate कर रहा audio या फिर sound को, यहाँ V2, V3, यह तीनों वीडियो के लिए हैं, और यह तीनों audio के लिए हैं, वो सकता है आपको दो ही वीडियो और दो ही audio timeline दिखेंगे, जब आप फर्स्टाम केडल लाइव इंस्टॉल कर रहे हों, बट उसे आप change कर सकते हैं, वो भी मैं show करने वाला हूं, हमारे next videos में, साथ ही ले करें, तो आपके timeline में जो भी आपने editing कर रखी है, उसे आप यह प्ले कर, आते हैं composition में, यह composition आपके audio वीडियो के लिए जो भी लगेंगे, जैसे wipe transition के लिए, sliding के लिए, screen saturation के लिए, यह सारे compositions आपके audio या वीडियो में डाल सकते हैं, effect, आपके लिए वीडियो का effect भी हो सकते है, audio effect में आप चाहरे हैं कि noise को कम करना है, कोई भी recorded video में, तो वहाँ पर आप noise अपर जैसे effect को use कर सकते हैं, वीडियो में आपको कोई video को transform करना है, crop करना है, तो आप transform कर सकते हैं, या फिर crop कर सकते हैं, तो यह सारे effect दिये वे audio और वीडियो से related, आप यहाँ आएंग लेकिन आप simply video वाले पर click करेंगे, video icon पर तो यह सर्फ video के effects को show करेगा, और audio clip पर audio effects को show करेगा, clip properties, यह clip properties कोई भी clip जिसे आपने select कर रहा है project bin में, ठीक है, उसके properties को show करता है, file size, मतलब बहुत सारे data, जो उस audio या video के लिए information देते हैं, ठीक है, उनका resolution, file का size, केतने frame पर उसे record किया गया था, यह सारी चीज़े, तो यह clip के details के लिए देते हैं, यहाँ पर आप जो windows देख रहे हैं, आप कोई भी effect या composition जब अपने clip पर लगाते हैं, जैसे के मैं यहाँ पर एक crop का effect लगा रहा हूं, तो जैसे ही उस video या audio पर हम click करते हैं, जो भी effect उस video या clip पर लगा हूँ है, वो आपको यहाँ पर show करेगा, और आप उस effect को change कर सकते हैं, यहाँ के दिएगा properties के, और जानकारी आप अगले वीडियो में देख सकते हैं,